हेलो जी, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज है सोमवार, हमारा नहाना धोना और झाड़ू पोछा सब हो गया है। मैंने आज सिर्फ़ झाड़ू झाड़ू लगाई थी, हमारी काम वाली आ गई है, पोछा उसने लगाया था। और मैं मंदिर भी जाके आ गई हूँ और अभी घर पे पूजा करनी बाकी है। और आज जो हम कान्हा जी आंटी ने गिफ्ट में दिए थे, आज उसको मंदिर में विराजमान करेंगे। तो आज उसको नहलाएँ धुलाएँगे और उसकी मंदिर में उसको विराजमान करेंगे। तो अभी मेरी घर पे पूजा करनी बाकी है तो मैं घर पे पूजा करूँगी और उसके बाद फिर नाश्ता बनाऊँगी। मेरा तो वैसे फास्ट है, मम्मी और सुमित के लिए ही बनाना है तो मम्मी सुमित के लिए बनाऊँगी, मैं तो फ्रूट वगैरह ही खाऊँगी। चलो फिर मंदिर में कान्हा जी को विराजमान करती हूँ और फिर पूजा करती हूँ। पूजा करने से पहले यहाँ लग गई हूँ मैं मेहंदी भिगोने, सिर पे लगानी थी मेरे को। वैसे तो मैं पहले वाले दिन भिगोती हूँ, लेकिन मैं भूल गई थी शाम को भिगोनी तो मेरे को सुबह याद आई, फिर मैंने अभी भिगोई है। मैंने पत्ती के पानी से भिगोई है, पत्ती पानी में तीन चार चम्मच पत्ती डाल के और उसको अच्छे से उबाल के पानी को, पत्ती को, और फिर मैंने छान के मेहंदी इससे भिगोई है। वैसे तो मैं मेहंदी में और भी काफ़ी चीज़ें डालती थी, जैसे अंडे, नींबू और एक एलोवेरा आंवला पाउडर आंवला पाउडर भी डालती थी, लेकिन ना तो आंवला पाउडर था ना नींबू और अंडे तो मैं डाल ही नहीं सकती थी, अब सावन लगा हुआ है तो मैंने ऐसे सिंपल ही भिगोई थी। इसको फिर मैंने दो तीन घंटे रख दिया था भिगो के। लगाने से पहले मेहंदी को कई घंटे पहले भिगोने से अच्छा कलर आता है, इसलिए मैं कई घंटे पहले भिगो के रखती हूँ इसको, ढक के रख दिया है यहाँ पर। और फिर मैं लग गई हूँ मंदिर की सफ़ाई करने। वैसे तो मंदिर गंदा नहीं था, साफ़ कर लेती हूँ मैं, पर मैंने सोचा एक बार कपड़ा मार लूँ, क्योंकि आज कान्हा जी की स्थान वो विराजमान करना था ना, तो फिर मैंने एक बार और साफ़ कर लिया इसको। और मंदिर साफ़ करने के बाद फिर मैंने कान्हा जी को नहलाया और फिर कपड़े पहनाए अच्छे से पोंछ के साफ़ कपड़े से। मैंने कान्हा जी को गंगा जल से नहलाया, गंगा जल डाल के पानी में, और उससे नहलाया। मेरे को इतना कुछ पता तो नहीं, क्योंकि कभी कान्हा जी जैसे हमारे घर में थे ही नहीं, गांव में तो ऐसे ही पूजा करते थे। पूजा कहाँ करते थे जन्माष्टमी के दिन, बस रात को बारह बजे चांद को पानी दिया और खाना खा लिया, ऐसा ही करते थे। पर यहाँ मैंने आंटी के यहाँ देखा था कान्हा जी को जन्माष्टमी पे कैसे नहला रही है, तो फिर मैंने ऐसे ही कर दिया। बस इतना खास मेरे को कुछ पता नहीं था इसके बारे में। कान्हा जी को मंदिर में विराजमान करने के बाद फिर मैंने आरती की और भोग लगाया।
बहुत सुंदर लग रहे थे। सच में छोटे से बाल गोपाल बहुत सुंदर लगते हैं। और कान्हा जी के कपड़े तो इतने सुंदर आते हैं ना, इतने सजे हुए, इतने प्यारे लगते हैं छोटे छोटे कपड़े, छोटा सा मुकुट, सारी चीज़ें इतनी छोटी छोटी इतनी सुंदर लग रहे थे। देखो कितने सुंदर लग रहे हैं मंदिर में बैठा दिए। ये मेरा मंदिर देख लो। फिर नाश्ता वगैरह करने के बाद किचन के सारे काम निपटा के और फिर मैं लग गई थी मेहंदी लगाने और तब तक एक दो तीन घंटे भी हो गए थे मेहंदी को भीगे हुए। तो फिर अच्छे से मैं बालों को यहाँ खोल खोल के बिल्कुल एक एक बाल पे <laughs> मेहंदी लगा रही हूँ। यहाँ मैंने ग्लव्स पहन रखे हैं। वैसे तो ग्लव्स नहीं होते तो मैं ब्रुश से लगाती हूँ। ब्रुश से अच्छे से, ब्रुश से भी अच्छे से लग जाती है, लेकिन उससे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और हाथों से तो जल्दी जल्दी लग जाती है। एक बार भरो और लगा लो। <laughs> तो यहाँ मैं हाथों से ही लगा रही हूँ। ग्लव्स मिल गए थे तो फिर मैं हाथों से ही लगाने लग गई। यहाँ मैंने अच्छे से लगा लिया सारे बालों पे। बहुत दिन हो गए थे मेहंदी लगाई, लगाती रहती हूँ मैं, अच्छी शाइनिंग आ जाती है मेहंदी लगाने के बाद। महीने दो महीनों में तो लगा ही लेती हूँ। मेहंदी लगने के बाद बहुत अच्छे सॉफ्ट सॉफ्ट से हो जाते हैं बाल और शाइनिंग सी आ जाती है, सुनहरे सुनहरे लगते हैं। तो मैं शादी से पहले भी लगाती थी और अब भी लगाती हूँ। मैंने सारे बालों पे अच्छे से मेहंदी लगा के फिर मैंने एक थैली पहन ली थी सिर में और फिर उसके ऊपर से एक कपड़ा बांध लिया था, क्योंकि फिर वो गिली गिली रहती है ना तो ना तो बाल फटते, फिर सूखने से बाल फट जाते हैं और रच भी अच्छे से जाती है। और यहाँ हो गया था शाम का टाइम और मैं लग गई थी मम्मी की चाय बनाने। मम्मी की चाय बना दी थी मैंने और अपने लिए मैंने सब्ज़ी बना ली थी। अपने अपनी सब्ज़ी बनाई थी लौकी की, क्योंकि सुमित भी नहीं खाते लौकी की। सुमित बोले मैं तो कोफ्ते खा लूँगा लौकी के, तो मैंने मम्मी और सुमित के लिए कोफ्ते बनाए थे और अपने लिए थोड़ी सी सब्ज़ी बनाई थी, छोटी सी लौकी काट के। और रोटी भी तभी बना ली थी क्योंकि मेरा फास्ट था तो मेरे को जल्दी खाना खाना था। फास्ट वाले दिन मैं जल्दी खा लेती हूँ। यहाँ जा रही हूँ मैं गाय को रोटी देने। हमारी गली में ही लास्ट में है जो घर, उसमें गाय रखते हैं, तो मैं उसी को दे आती हूँ। वैसे तो सुबह शाम शाम के टाइम नहीं आती, सुबह के टाइम तो गायें बहुत सारी आती हैं, लेकिन शाम के टाइम नहीं आती, तो फिर मैं वहीं जाके दे आती हूँ। और रोटी दे के फिर आके मैंने खाना खा लिया था और खाना खा के फिर मैं लग गई थी लौकी के कोफ्ते बनाने। पीछे वीडियो में एक दिन मैंने मकई के कोफ्ते बनाए थे, तो उस वीडियो में एक बहन ने लिखा था कि लौकी के कोफ्ते भी बना के दिखाना। तो आज मैं लौकी के कोफ्ते बना रही थी, तो मैंने सोचा आज मैं रेसिपी शेयर कर लेती हूँ आपके साथ। तो मैंने यहाँ लौकी को छील के और अच्छे से धो के और फिर मैंने इसको कद्दूकस में कस लिया है।
और कसने के बाद फिर मैंने इसमें मसाले मिलाए हैं, धनिया पाउडर, नमक, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, ये सारे मसाले मिलाए हैं। और इसमें डाल लिया बेसन। इसमें मैंने पानी नहीं डाला, मकई के कोफ्ते में मैंने पानी डाला था क्योंकि मकई में मॉइस्चर नहीं होता, पानी नहीं होता, लेकिन लौकी में तो बहुत मॉइस्चर होता है, इसमें पानी डालने की ज़रूरत ही नहीं है। तो मैंने इसमें ऐसे ही बेसन डाल के और फिर इसको मसाले को पूरी पूरे मसाले को अच्छे से मिला लिया था। और मैंने इसको अच्छे से हाथों से मिला के और गाढ़ा बना लिया था, पकोड़े जैसा पेस्ट, जैसे पकोड़ों का होता है ना, ऐसा बना लिया था। और फिर एक कढ़ाई में तेल लेके गरम, उसको जब अच्छा सा गरम हो गया, फिर मैंने इसमें ये इसके चम्मच से ही छोटे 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 ऐसे पकोड़े सी, पकौड़ी सी बना दी थी छोटी छोटी, वो डाल दी थी। और इनको अच्छे से फ्राई किया, मतलब ये जब तक ब्राउन नहीं हो गए, पूरे अच्छे से पक नहीं गए, तब तक मैंने इनको फ्राई किया। और जब तक मेरे पकोड़े साइड में, मतलब कोफ्ते साइड में फ्राई हो रहे थे, तब तक फिर मैंने इसमें तड़का लगाने के लिए प्याज काट लिया। प्याज को बिल्कुल मैंने छोटा छोटा काटा था। और मिक्सी में मैंने टमाटर, लहसुन, मिर्ची और अदरक इनका पेस्ट बना लिया था, मिक्सी में ही पीस लिया मैंने इनको। जब ये पकोड़े अच्छे से पक गई तब फिर मैंने इनको निकाल लिया था। बहुत सारी बन गई थी, आधी लौकी की मैंने बनाई थी, काफ़ी बन गई थी। तो कुछ तो मैंने सब्जी के लिए रख ली थी और कुछ तो हम वैसे ही खा गए थे इनको सॉस के साथ। वैसे भी टेस्टी लगती हैं ये, पकौड़ों जैसी ही लगती हैं। तो अब यहाँ मैं लगाने लगी हूँ तड़का। सबसे पहले मैंने इसमें कढ़ाई में तेल डाला और तेल में डाल लिया जीरा। और जीरा जब तड़क गया तब मैंने उसमें डाल दिए हैं प्याज। और प्याज भी जब अच्छे से फ्राई हो गए, पक गए, तब मैंने इसमें डाला है वही टमाटर, लहसुन, अदरक, मिर्ची का पेस्ट। और फिर मैंने इसमें डाले हैं मसाले। और मसालों में मैंने वही सारे मसाले डाले हैं, नमक, हल्दी, जीरा, धनिया पाउडर, गरम मसाला, यही सारे मसाले डाले हैं। और जब मसाले अच्छे से पक गए ना, मतलब कलर चेंज हो गया इसका, वो तेल ऊपर आ गया, तब मैंने इसमें डाले हैं ये कोफ्ते, मतलब लौकी की पकौड़ी बनाई थी जो कोफ्ते बनाए थे वो डाल दिए हैं। और ये डालने के बाद भी फिर मैंने इसको ढक के थोड़ी देर और पकाया ताकि मसाला इनके अंदर तक चला जाए। और इससे गाढ़ी हो गई थी ग्रेवी, तो फिर मैंने इसमें और थोड़ा सा पानी डाल लिया था।
बस अब ये थोड़ी देर में ही पक गए थे मेरे। सब्ज़ी बनने के बाद फिर मैंने रोटियाँ बनाई मम्मी और सुमित के लिए। मैंने तो पहले ही खा ली थी तो मम्मी और सुमित के लिए ही बनाई थी। और फिर मैंने बर्तन वगैरह साफ़ किए और फिर मैं लग गई किचन की सफ़ाई करने कि और सारी सफ़ाई करके ही सोती हूँ, सारे बर्तन साफ़ करके और सारी किचन साफ़ करके तभी सोती हूँ मैं। नहीं तो फिर सुबह उठती हूँ तो वो पड़ी हुई मिलती है ना, बिखरी हुई मेरे को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, इसलिए मैं रात को कितनी लेट हो जाऊँ पर किचन की सफ़ाई करके ज़रूर सोती हूँ। चलो फिर इस व्लॉग का यहीं कर लेते हैं एंड और मिलते हैं आगे एक और नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना और जो चैनल पे नए हैं वो सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.